सो, ये है Samsung Galaxy A33 5G। इस स्मार्टफोन का ऑलरेडी मैं अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, रिव्यू कर चुका हूँ, तो अगर आपको वो वीडियो देखना है तो लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। लेकिन मैंने सोचा क्यों ना आज इसके कुछ फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि आप में से कुछ लोग बार बार ये कमेंट कर रहे थे कि शाहरुख भाई आप वन यू आई का इस्तेमाल इतने दिनों से कर रहे हो, लेकिन अभी तक आपने इसके फीचर्स के बारे में नहीं बताया। तो चलिए बात करते हैं इसके कुछ फीचर्स के बारे में।
सो, जो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है एज पैनल के बारे में। तो अगर आप सैमसंग के इस स्मार्टफोन पे होम स्क्रीन पे जाते हो एंड उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो एक छोटा सा बार नज़र आएगा। आप इसे लेफ्ट की ओर स्वाइप करोगे तो ये एज पैनल निकल जाएगा। इसकी मदद से आप किसी भी एप्लीकेशन को कहीं पे भी रह करके ईजिली यहीं से दोस्तों लॉन्च कर सकते हैं। जैसे अगर यूट्यूब खोलना है तो हम यहाँ पे टैप करेंगे और यूट्यूब खुल जाएगा, या फिर अगर हमें यूट्यूब को स्प्लिट स्क्रीन में खोलना है तो अगर हम इसे प्रेस एंड होल्ड करके उठा करके यहाँ रखेंगे तो ये स्प्लिट स्क्रीन में खुल जाएगा, जिसे आप ईजिली छोटा बड़ा साइज में विंडो यहाँ पे कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कमाल की बात है। लेकिन इस एज पैनल का सबसे ख़ास बात यह है कि अगर आप यहाँ पे जाते हो तो सेटिंग्स मिलता है एंड आप इस सेटिंग्स की मदद से ईजिली ढेर सारे एज पैनल को एक साथ इनेबल कर सकते हो। जैसे अगर आपको स्मार्ट सेलेक्ट का चाहिए या फिर टास्क का चाहिए या वेदर का चाहिए या क्लॉक का चाहिए, टूल्स का चाहिए, तो आप यहीं से इनेबल कर सकते हो। इससे ये फ़ायदा होगा कि अब अगर आप अपने एज पैनल को ओपन करोगे तो ये तो ओपन होगा, लेकिन अगर आप इसे स्वाइप करोगे तो आपको अलग अलग एज पैनल देखने को मिल जाएंगे जो कि आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया था। तो आप देख सकते हो वेदर भी यहीं पे देख सकते हैं, कंपास भी यहीं से यहाँ पे काम कर रहा है। तो ये एक तरह से बहुत ही अच्छा फीचर वाला एज पैनल यहाँ पे बन जाता है। एंड let's say कि आप कोई एप्लीकेशन यहाँ पे यूज़ कर रहे हो और आपको कोई और एप्लीकेशन ओपन करना है तो आपको जाने की ज़रूरत नहीं है वापस से होम स्क्रीन पे, आप इसी एज पैनल को टैप कर सकते हो। बट let's say कि आपका जो है यहाँ पे वो एप्लीकेशन लिस्ट नहीं है जो कि आप खोलना चाहते हो, तो आप यहाँ पे टैप करोगे, ऑल ऐप्स में जाओगे, उसके बाद सारे ऐप्स की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी, जिसकी मदद से आप इजीली कोई भी एप्लीकेशन आप यहीं से ओपन कर सकते हो। तो लेट से मुझे क्रोम यहाँ पे ओपन करना है, प्रेस एंड होल्ड करके ड्रैग करूंगा एंड ये जो है छोटा विंडो में क्रोम ओपन हो जाएगा। अब छोटे विंडो पे आ ही चुके हैं तो let's talk about this feature जो कि है पॉपअप विंडो का या फिर स्मॉल विंडो का या आप कह सकते हो मल्टी विंडो का। तो ये जो विंडो है आप देख सकते हो मैं इसे छोटा में ओपन कर सकता हूँ ईजिली, लेकिन साथ ही साथ इसके साइज़ को भी मैं ईजिली यहीं से दोस्तों कंट्रोल कर सकता हूँ। तो मैं इतना छोटा अप टू यहाँ पे कर सकता हूँ, जो कि काफ़ी कमाल की बात है। तो इस छोटे से स्क्रीन में दोस्तों, जो कि स्मार्टफोन का स्क्रीन होता है जबकि ये टैबलेट नहीं है, फिर भी आप बहुत ज़्यादा अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे टैप करते हो तो आपको अलग अलग ऑप्शन मिल जाता है, इसे क्लोज करने का, इसे यहाँ पे एक्सपैंड करने का, इसे मिनिमाइज करने का, जिसके बाद ये चला जाएगा एक कॉर्नर में। तो आप कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करते रहो ये कॉर्नर में रहेगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एंड साथ ही साथ आपको यहाँ पे मिलता है इसे जो है ओपेसिटी को कम या ज़्यादा करने का। तो आप चाहते हो कि आपके टास्क में ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े तो ओपेसिटी कम कर दीजिए, जिसकी वजह से ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा एंड उसके बाद आप इस विंडो का और भी ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये जो फीचर है ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का है एंड I am sure कि इस फीचर के बाद आपको ज़्यादा मज़ा आएगा वन यू आई यूज़ करने में। वैसे मैंने ये भी सोचा कि हम एक साथ कितने सारे विंडोज़ को मल्टी विंडो में यूज़ कर सकते हैं, तो मैंने देखा दोस्तों कि तीन एप्लीकेशन तो ईजिली यूज़ हो जा रहे हैं, लेकिन आप चाहो तो इससे भी ज़्यादा ओपन कर सकते हो एंड ये आपके ऊपर है कि आपको कितना ज़्यादा विंडोज़ को मल्टी विंडो में खोलना है। लेकिन हाँ, फ़ोन स्क्रीन पे तीन से ज़्यादा एप्लीकेशन को मल्टी विंडो में खोलना एक तरह से दोस्तों एब्जर्ड होगा, बट स्टिल आप चाहो तो वो भी काम कर सकते हो। तो जैसे कि मुझे मान लीजिए फेसबुक को खोलना है तो बस मैं प्रेस एंड होल्ड किए रहूँगा, बीच में लाऊंगा एंड ये देखो दोस्तों ये चौथा एप्लीकेशन मल्टी विंडो में खुल गया। तो one U I 4.1 इतना ज़्यादा पावरफुल है, ये एक साथ चार चार एप्लीकेशन को भी मल्टी विंडो में ओपन कर सकता है and that is really really cool दोस्तों। तो आपको मल्टी विंडो मैनेजमेंट की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है एंड ये ऑसम है। <laughs> अब दोस्तों one U I 4.1 में कुछ ऐसे फीचर्स भी हैं जो कि आपके यूजेबिलिटी को आसान बनाता है। जैसे कि अगर हमें ब्राइटनेस स्लाइडर चाहिए तो नीचे की ओर स्लाइड करेंगे, लेकिन दोबारा जब स्लाइड करेंगे तब जाकर के ये ब्राइटनेस स्लाइडर आएगा। लेकिन हम चाहते हैं कि हम अगर फर्स्ट टाइम स्लाइड करें तभी हमारा ब्राइटनेस स्लाइडर हो, तो उसके लिए आपको बस एक सेटिंग को इनेबल करना है। तो आपको यहाँ से नीचे जाना है, थ्री डॉट बटन पे टैप करना है, क्विक पैनल लेआउट पे टैप करना है, ब्राइटनेस कंट्रोल आएगा इस पर टैप करना है एंड शो ऑलवेज कर देना है। उसके बाद डन पे टैप कर देना है। इसके बाद अगर आप देखोगे तो जैसे ही आप स्लाइड करोगे तब भी आपको यहाँ पे ब्राइटनेस पैनल नजर आएगा। तो ये एक छोटा सा कस्टमाइजेशन मिलता है जो कि काफ़ी काम का है। एक और फीचर मैं आपको बताना चाहता हूँ जो इसका स्मार्ट सर्च बार है। तो अगर आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे की ओर स्वाइप करते हो तो यहाँ पे आपको आएगा सर्च बार। आप इस पे टैप करोगे तो ये सर्च बार तो खुल जाएगा, लेकिन ये सर्च बार इतना ज़्यादा स्मार्ट है कि मान लीजिए इसमें अगर आप कोई लोकेशन को सर्च करते हो तो उस लोकेशन पे खींचे गए फ़ोटोज़ सारे के सारे दिखा देगा, जिसके बाद से आप इजीली उन्हें एक्सेस करके आप अपने फ़ोटोज़ को, पुराने फ़ोटोज़ को फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा सही है दोस्तों। सो वन यू आई में आप कस्टमाइजेशन इतने हद तक कर सकते हो कि अपने कलर पैलेट को भी चेंज कर सकते हो। तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, वॉलपेपर एंड स्टाइल में, तो यहाँ पे मिलता है कलर पैलेट। आप यहाँ पे जाओगे तो उसके बाद जो आपका ये कलर पैलेट है, जैसे कि अभी यहाँ पे ब्लू कलर दिखा रहा है, आप उसे भी चेंज कर सकते हो। तो अगर आप इसे टैप करोगे तो आप देख सकते हो हर एक एप्लीकेशन के अंदर का कलर पैलेट चेंज हो जाएगा। मान लीजिए मुझे ये पिंक वाली करना है, अप्लाई करूँगा एंड उसके बाद आप देखोगे कि जो भी मेरा कलर पैलेट है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो गया। एंड उसके बाद आप देख सकते हो कलर के यहाँ पे टैब्स वगैरह नजर आएंगे एंड जो पूरा का पूरा होल वाइब है वही यहाँ पे चेंज हो चुका है। और हाँ, वन यू आई में वॉलपेपर्स तो काफ़ी अच्छी अच्छी मिल जाती है। जैसे कि आप देखोगे अभी जो मैंने अप्लाई किया है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का लग रहा होगा आपको। <laughs> अब दोस्तों इसमें कुछ गैलरी से रिलेटेड फीचर है जो कि काफ़ी कमाल का है। जैसे कि सबसे पहले अगर आप स्टोरीज़ में जाओगे तो ये ऑटोमेटिकली आपके फ़ोटोज़ के स्टोरी बना देगा, जिसमें म्यूज़िक भी लगा देगा। जैसे ये बिल्ली है तो इसका इसने स्टोरी बना दिया, आप ये देख सकते हो।
सो, इस तरह के स्टोरीज जो है ये ऑटो क्रिएट होते हैं, जो कि अच्छे लगते हैं देखने में, जो कि आप इंस्टेंट शेयर भी कर सकते हो। उसके अलावा लेट्स अगर आपने कोई भी फ़ोटो को खोला, जैसे कि दोस्तों ये वाला फ़ोटो, तो आप चाहो तो इस फोटो को एडिट कर सकते हो। यहाँ पे बहुत ही अच्छा आपको एडिटर मिल जाता है, जिस एडिटर में दोस्तों आपको मिलता है यहाँ पे सबसे पहले तो आप इसकी जो है यहाँ पे क्रॉपिंग कर सकते हो, या पर्सपेक्टिव चाहो तो वो भी चेंज कर सकते हो, जो कि अच्छे से काम करता है। उसके अलावा यहाँ पे आपको ये भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि कुछ एरिया को आप यहाँ पे कट कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए ये स्मार्ट टूल मिलता है, जिससे मैंने अपने जो है बस फेस को सेलेक्ट किया, इसने मेरे दांत उड़ा दिए। कभी-कभी होता है ऐसा, कोई बात नहीं। <laughs> उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता है कुछ और चीज़ें, जैसे कि फ़िल्टर्स मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे फ़िल्टर मिलते हैं जो कि आप इनेबल कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो, या आप चाहो तो यहाँ पे डाउनलोड बटन पे टैप करके इंटरनेट से कनेक्ट करके ढेर सारे अलग-अलग फ़िल्टर्स को भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। आपको माई फ़िल्टर मिल जाता है, जिसमें आप चाहो तो खुद से यहाँ पे फ़िल्टर वगैरह बना सकते हो। अगर आपने यहाँ पे प्लस पे टैप किया, टैप किया, किसी पिक्चर को यहाँ से सेलेक्ट कर लिया, तो आप देखोगे कि जो पिक्चर का वो टोटल वाइब था वो आपके यहाँ पे पिक्चर में सेलेक्ट हो जाएगा। यानी कि एक तरह से उस पिक्चर से कलर उठा करके ये जो है आपके इस पिक्चर में डाल देगा, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा यूनिक एडिटिंग का ये जो है फीचर यहाँ पे मिलता है। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे टैप करोगे तो लाइट बैलेंस एंड आपका मैनुअल एडिटिंग मिल जाता है, जिसमें temperature, contrast, shadow, saturation, tint हर एक चीज़ कंट्रोल कर सकते हो एंड कुछ यहाँ पे ड्रॉ करने के भी टूल्स दिए गए हैं। अब दोस्तों ऐसा नहीं कि सिर्फ फोटो एडिटिंग, आपको इसमें वीडियो एडिटर भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो अगर आप वीडियो के एडिटिंग बटन पे टैप करते हो तो उसके बाद आपको ये पूरा का पूरा टूल्स मिल जाएगा, जिसे आप अपने वीडियो को क्रॉप तो कर ही सकते हो, यानी कि छोटा बड़ा अगर आपको करना हो, ट्रिम करना हो तो बेसिकली ट्रिम कर सकते हो। यहाँ पे क्रॉप का बटन मिलता है, जिसमें आप चाहो तो ईजिली बहुत ही ज़्यादा अच्छे से क्रॉप कर सकते हो, या फिर आप वीडियो को फ्लिप करना हो, या फिर फ्री क्रॉप करना हो थ्री इस टू फोर में, नाइन इस टू सिक्सटीन में, आपको जैसा करना हो, या फिर वीडियो का भी पर्सपेक्टिव यहाँ से चेंज कर सकते हो। That is cool. साथ ही साथ दोस्तों आपको वीडियो में भी फिल्टर अगेन मिल जाता है, वही सारे फिल्टर जो कि आपको फोटो में मिलते हैं, एंड वीडियो में भी आपको माई फिल्टर का ऑप्शन मिल जाता है, उसमें भी आप चाहो तो किसी फ़ोटो का फिल्टर उठा कर इसमें लगा सकते हो कलर मैचिंग के लिए। एंड इसमें भी आपको टूल्स मिल जाते हैं जिससे आप एडिटिंग करके दोस्तों आप और भी अच्छा बना सकते हो, या फिर इसमें भी आप ड्रॉ वगैरह कर सकते हो वीडियो में भी। अगर आप थ्री डॉट बटन पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देगा कि आपको मूवी बनाना है या फिर आपको साइज़ चेंज करना है, तो आप चाहो तो कंप्रेशन भी इसी से कर सकते हो। तो कंप्रेस करने का भी वीडियो मिलता है, और आप चाहो तो वीडियो का फॉर्मेट बदल के एच ई वी सी में भी डाल सकते हो, जिससे और भी छोटा साइज़ यहाँ पे बनेगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा सही चीज़ है। उसके अलावा आपको इसमें मिलता है इमेज रीमास्टर का फीचर। तो अगर आप थ्री डॉट बटन पे टैप करते हो, रीमास्टर पिक्चर में जाते हो, तो आपको ये जो फीचर है वो कुछ ऐसे काम करता है कि आपके फ़ोटोज़ को इन्हांस कर देता है। इसमें थोड़ा सा वक्त लगता है आपके पिक्चर को एनालाइज करने में, लेकिन उसके बाद जो ये फ़ोटो को आपको एडिट करता है, जो इफेक्ट डालता है, वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का लगता है। जैसे कि मैंने ये जो है इमेज रीमास्टर इनेबल किया
आप देखोगे कि जो आफ्टर फोटो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों जैसे ये वाले फ़ोटो था तो ये आप देख सकते हो पहले कैसा लगता था, लेकिन जैसे ही मैंने रीमास्टर किया उसके बाद आप देख सकते हो ये कैसा लग रहा है। तो दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आप देख सकते हो, जिसके वजह से ये जो फ़ोटो है कमाल का हो जाता है। एक और फीचर ये मिलता है दोस्तों कि अगर आपके फ़ोटो में पोर्ट्रेट इफेक्ट नहीं है तो आप अलग से पोर्ट्रेट इफेक्ट ऐड कर सकते हो। तो आप थ्री डॉट बटन पे टैप करो, ऐड पोर्ट्रेट इफेक्ट पे जाओ एंड उसके बाद ये जो है आपकी फ़ोटो को पोर्ट्रेट बना देगा एंड बैकग्राउंड ब्लर ऐड कर देगा। तो आप देख सकते हो कितना सुंदर सा बैकग्राउंड ब्लर इसमें ऐड हो गया। अगर मैं बैकग्राउंड ब्लर हटाऊँ तो कुछ ऐसा लगता है एंड बैकग्राउंड ब्लर लगने के बाद कुछ ऐसा यहाँ पे लगता है। तो ये भी सही फीचर है। गैलरी का एक और फीचर है दोस्तों जो कि कमाल का है। अगर आपने कोई भी फोटो पोर्ट्रेट मोड में लिया हुआ है तो नीचे आपको चेंज बैकग्राउंड इफेक्ट का जो है ऑप्शन आ जाता है। अगर आप इस पे टैप करोगे तो आप अपने फोटो के बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। जैसे मैं इस पे टैप करूँ तो थोड़ा सा स्टूडियो बैकग्राउंड लाइटनिंग बढ़ जाएगी, लेकिन उसके बाद आप देखोगे कि जो बैकग्राउंड है वो ब्लैक एंड वाइट हो गया। यहाँ पे लो की मोनो, मैं दोस्तों बहुत ज़्यादा यहाँ पे अच्छे से दिख रहा हूँ, लेकिन बैकग्राउंड जो है वो उतना अच्छा नहीं दिख रहा। यहाँ पे बैकड्रॉप आपको मिल जाता है, यहाँ पे कलर पॉइंट और बहुत सारे अच्छी अच्छी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है। साथ ही साथ अगर आप पोर्ट्रेट इमेज को जो है यहाँ पे एडिट कर रहे हो और आप चाहते हो कि फेस पे ज़्यादा लाइट आए तो आप यहाँ पे टैप कर सकते हो एंड उसके बाद जहाँ भी लाइट चाहिए वहाँ इस सर्कल को रख दो एंड उसके बाद यहाँ पे स्लाइडर को बढ़ा दो तो फेस पे बहुत ही अच्छा सा ये लाइट प्रोवाइड कर देगा, जिसके बाद आपका जो पोर्ट्रेट इमेज है वो और भी ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगा दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों अगर आप इस स्मार्टफोन के सेटिंग्स में जाते हो तो यहाँ पे आपको मिलता है एडवांस फीचर्स। इसके अंदर आपको बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, जैसे कि आपको एंड्रॉयड ऑटो, क्विक शेयर वगैरह मिल जाता है, या फिर आप अपने साइड की को भी कस्टमाइज़ कर सकते हो कि डबल प्रेस पे क्या होना चाहिए, प्रेस एंड होल्ड पे क्या होना चाहिए। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप लैब्स में जाते हो तो यहाँ पे आप सारे के सारे विंडोज़ के लिए मल्टी विंडो इनेबल कर सकते हो। ये एक एक्सपेरिमेंटल फीचर है, डेवलपर ऑप्शन का फीचर है, लेकिन आपको यहाँ पे दिया गया है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेने का और स्क्रीन रिकॉर्ड करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप कस्टमाइज कर सकते हो कि आपका जो सेल्फी वीडियो का साइज होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, या फिर आपको सेल्फी वीडियो रखना भी है या नहीं रखना, या शो टैप्स एंड टचेज रखना है या नहीं। तो ये गेम वगैरह रिकॉर्ड करने में काफ़ी ज़्यादा जो है आपको यहाँ पे मदद करेगा। एंड यहाँ पे ड्यूल मैसेंजर का फीचर भी मिल रहा था, जिसमें आप फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जैसे एप्लीकेशन का ड्यूल ऐप यहाँ पे बना सकते हो। तो that is also really really cool feature दोस्तों। दोस्तों इसमें आपको वन हैंडेड मोड भी दिया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, तो वो मैं आपको शो करता हूँ। तो अगर हम जाएंगे सेटिंग्स में, उसके बाद जाएंगे यहाँ पे एडवांस फीचर्स में, तो यहाँ पे मिलता है वन हैंडेड मोड। आप इसे इनेबल कर सकते हैं या इस पर टैप करके मेन्यू को ओपन कर सकते हैं। अगर आप इसे इनेबल करते हैं तो उसके बाद अगर आप नीचे की ओर से स्वाइप करेंगे तो आपका जो भी मेन्यू होगा वो वन हैंडेड मोड में चला जाएगा। अब आप इस वन हैंडेड मोड को उठा करके कहीं भी दोस्तों आप रख सकते हो, जहाँ भी आपको रखने का मन हो आप वहाँ जो दोस्तों इसे रख सकते हो, लेफ्ट में, राइट में। और अगर आपको ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो इसे आप छोटा भी कर सकते हो। तो सिंपली आपको यहाँ से करना है एंड ये इतना छोटा तक हो जाता है, जिससे आपका ये बहुत ही ज़्यादा
वन हैंडेड फ्रेंडली जो है हो जाता है। इसी एडवांस फीचर्स में दोस्तों आपको यहाँ पे वीडियो कॉल इफेक्ट भी मिलता है। तो अगर आप इसे इनेबल करते हो ना तो उसके बाद आप व्हाट्सएप में या डुओ में अलग-अलग वीडियो कॉल के इफेक्ट भी लगा सकते हो। तो जैसे मैंने इसे इनेबल कर दिया तो अब ये पूछ रहा है आपका बैकग्राउंड कलर क्या देना थी, ऑटोमेटिकली आपके बैकग्राउंड को चेंज करके ये जो है बैकग्राउंड कलर इनेबल कर देगा। अगर मैं कुछ फन वाले फीचर की बात कर लूँ तो सैमसंग का जो ए आर इमोजी है वो काफ़ी ज़्यादा फनी है दोस्तों, बहुत ही अच्छा है। तो अगर हम जाएंगे सैमसंग में एंड उसके बाद यहाँ पे ए आर जोन में जाएंगे तो आप देखोगे यहाँ पे कुछ आपको अलग-अलग ऑप्शन देंगे, जैसे कि A R emoji studio, A R emoji camera, A R emoji stickers, doodle, decoration pic, तो ये सब कुछ मिल जाता है। Let's say मैं यहाँ पे ए आर इमोजी कैमरा में जाता हूँ तो ये मेरा कैमरा ओपन हो जाएगा जिसमें मुझे ढेर सारे इमोजीज वगैरह शो करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं चाहूँ तो डायनासोर बन सकता हूँ <laughs> एंड जैसे जैसे बोलूँगा ये एनिमेट करेगा। उसके अलावा मैं यहाँ पे कुछ और, तो बहुत सारे हमें यहाँ पे इमोजीज़ वगैरह मिल जाते हैं जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। आप यहाँ पे सीन भी बदल सकते हो, जैसे कि कुछ इस तरह से, तो आपका कैमरा ना ओपन हो करके अगर आप चाहो तो इस तरह से वीडियो रिकॉर्ड करके भेजना चाहो किसी को तो वो भी आप कर सकते हो। या प्लस बटन पे टैप करोगे तो आप नया नया इमोजी भी बना सकते हो। तो आप यहाँ पे प्लस पे टैप करना है, उसके बाद आप अपने स्कैन करना है फेस को। फेस को स्कैन करने के बाद आप यहाँ पे चूज़ कर लीजिए मेल है कि फीमेल है, नेक्स्ट करिए एंड उसके बाद आपका ये जो है इमोजी बना देगा आपके फेस का। वैसे मैं बहुत बेकार दिख रहा हूँ लेकिन मेरा इमोजी अच्छा आएगा, I know. जी हाँ दोस्तों, देखिए ये ज़बरदस्त इमोजी, अभी ये गुरुजी की तरह नहीं लग रहा <laughs> तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन इमोजी आ गया। आप यहाँ से इसके इमोजी को कलर्स वगैरह भी चेंज कर सकते हो, अगर आपको हेयर्स ब्लैक करने हैं या फिर अगर आपको फेसेस को चेंज करना है, बाल चेंज करना है। नहीं नहीं नहीं, ये नहीं करना था यार, ये वाला गलत हो गया, ये बगल वाला ठीक था। अबे अबे मैं ऐसा नहीं हूँ, ये ठीक है <laughs> हाँ ये सही लग रहा। तो इस तरह से आप यहाँ पे चाहो तो मूँछों को चेंज कर सकते हो, दाढ़ी को चेंज कर सकते हो, बहुत सारा काम कर सकते हो। अबे अभी मैं सिपलाइन का फाउंडर लग रहा हूँ, नहीं नहीं ये ठीक है, हाँ <laughs> कपड़े वगैरह भी पहना सकते हो खुद को। और ये देखो दोस्तों, मेरा जो है ये, आ, इमोजी बन गया। हाँ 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 मैं मास्क में जाऊँगा और मेरे फेस पे ये इमोजी दिखाया कुछ इस तरह से, hello everyone how are you. बाकी सबके अलावा भी दोस्तों आपको बहुत सारा यहाँ पे सैमसंग का फीचर मिल जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पे सैमसंग का सिक्योर फोल्डर मिलता है, सैमसंग का पे मिल जाता है दोस्तों, सैमसंग का मैक्स वीपीएन मिल जाता है, बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं सैमसंग के एप्लीकेशन, बिक्सबी, एयर जोन। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, बाकी सब चीज़ें किसी और वक्त के लिए भी छोड़ देते हैं दोस्तों। एंड I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद है, आपको समझ में आया कि कितना ज़्यादा फीचर्स मिलता है सैमसंग के one U I four point one में और सैमसंग गैलेक्सी A33 में। ओवरऑल जो ये पूरा का पूरा वन you आई का एक्सपीरियंस है उसे मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहा हूँ एंड ओवरऑल मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है।
अगर पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारे वीडियो लाइक कीजिएगा। मैं रोजाना आप लोग के लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लेकर के आता रहूँगा। Thank you, bye bye, जय हिंद।